नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भाषा विवाद पर Jharkhand सरकार धनबाद बोकारो से भोजपुरी मगही हटाया। Jharkhand सरकार ने धनबाद और बोकारो की क्षेत्रीय भाषा की सूची से भोजपुरी और मगही को हटा दिया है। Jharkhand सरकार के कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने इस बाबत अधिसूचना भी जारी कर दी है। बोकारो और धनबाद जिले के क्षेत्रीय भाषा की सूची में अब नागपुरी, कुरमाली, खोटा, उर्दू और बंगला को रखा गया है। बाकी जिलों की क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में कोई बदलाव नहीं किया गया। यह निर्णय लेने के पहले मुख्यमंत्री hemant Soren ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और विधायक दल के नेता आलमगीर आलम को विश्वास में लिया। उनसे चर्चा के बाद सरकार ने यह कदम उठाया है। सरकार के इस कदम से इन भाषाओं के युवाओं को धनबाद और बोकारो में जिला स्तर की सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। Jharkhand में फिलहाल बारिश के आसार नहीं है। 22 फरवरी तक मौसम शुष्क रहेगा। आसमान मुख्यतः साफ रहने का अनुमान है। वहीं 23 व 24 फरवरी को आंशिक बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में Jharkhand में मौसम शुष्क रहा है। Jharkhand में फिलहाल बारिश की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 18 फरवरी को मौसम शुष्क रहेगा व आसपास साफ रहेंगे। अगले दो से तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। वहीं 19 फरवरी से 22 फरवरी तक मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। वहीं 23 व 24 फरवरी को आंशिक बादल छाए रहेंगे। जेएसएलपीएस के विभिन्न परियोजनाओं से अवगत हुए बिहार के ग्रामीण विकास सचिव। Jharkhand के ग्रामीण विकास विभाग के तहत संचालित Jharkhand state livelihood promotion society यानी जेएसएलपीएस के विभिन्न परियोजनाओं को देखने बिहार के ग्रामीण विकास सचिव अरविंद कुमार चौधरी Ranchi पहुंचे। इस दौरान जहां Jharkhand में एनआरएलएम के क्रियान्वयन के अलावा पीवीटीजी विकास के लिए किए जा रहे कार्य, दीदी हेल्पलाइन, बैंक लीकेज, कैडर भुगतान सेवा के विभिन्न आयामों पर चर्चा की एवं इन अभिनव प्रयासों की जमकर सराहना भी की गई। पाँच लाख के इनामी नक्सली रंथू उरांव दस्ते के साथ जंगल में फंसे। गुमला जिला में सक्रिय भाकपा माओवादी के कई बड़े नक्सली लोहरदगा जिला के बुलबुल जंगल में फंसे हुए हैं। इनमें पाँच लाख रुपए के इनामी नक्सली रंथू उरांव व लजीम अंसारी भी हैं। साथ में शीर्ष नेता छोटू खेरवार भी बुलबुल जंगल में फंसा हुआ है। ये लोग जोनल कमांडर रविंद्र गांझू से बैठक करने के इरादे से बुलबुल जंगल स्थित नक्सलियों के अस्थायी कैंप गए हुए थे, लेकिन पुलिस को उनकी भनक लग गई। गुमला, लोहरदगा और लातेहार जिला के सीमावर्ती इलाके में बुलबुल जंगल है, इसलिए तीनों जिला की पुलिस ने नक्सलियों की घेराबंदी कर छापेमारी अभियान चला रही है।
पीएलएफआई के एरिया कमांडर राजेश गोप सहित छह गिरफ्तार। नक्सली संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर राजेश गोप उर्फ राजेश टाइगर उर्फ ढीलन तथा उसके पांच सहयोगियों को खूंटी जिला अंतर्गत रनिया क्षेत्र से पुलिस ने गिरफ्तार किया है। राजेश सिसई थाना क्षेत्र के कुसुम टोली का रहने वाला है। पुलिस ने इन नक्सलियों के पास से एक देसी कट्टा, चार गोली, चौदह मोबाइल फोन, लेवी का पाँच हजार रुपये, पीएलएफआई का रसीद व पर्चा, एक वॉकी टॉकी, एक बाइक, दो पिट्ठू बैग सहित दैनिक उपयोग के सामान मिले हैं। लातेहार के केदली टोला जंगल में पुलिस नक्सली मुठभेड़। लातेहार सदर थाना क्षेत्र के केदली टोला जंगल में पुलिस और भाकपा माओवादी के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान मुठभेड़ में दोनों ओर से करीब सौ राउंड गोलियां चली है। इस मुठभेड़ में पुलिस ने इंसास समेत काफी मात्रा में गोली और अन्य सामान बरामद की है। मुठभेड़ के बाद पुलिस केंदली टोला और नारायणपुर समेत लातेहार लोहरदगा जिला के सीमा क्षेत्र में सर्च ऑपरेशन चला रही है। लातेहार एसपी अंजनी अंजन ने मुठभेड़ की पुष्टि करते हुए बताया कि पिछले कई दिनों से लातेहार व लोहरदगा सीमा क्षेत्र के जंगलों में पुलिस द्वारा माओवादियों के खिलाफ सघन छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। 27 फरवरी से शुरू होगा पल्स पोलियो अभियान। पलामू जिले में 27 फरवरी से पल्स पोलियो अभियान शुरू किया जाएगा। इसके तहत पाँच वर्ष तक के बच्चों को पल्स पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के तहत आगामी 10 से 17 मार्च तक एक से उन्नीस आयु वर्ग के किशोरों को स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र, स्वास्थ्य उपकेंद्र आदि कार्यालयों में एल्बेंडाजोल की दवा भी खिलाई जाएगी। पलामू के उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में शुक्रवार को पल्स पोलियो अभियान, राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस व आईएमआई के सफल संचालन को लेकर समाहरणालय सभागार में जिला टास्क फोर्स की बैठक आयोजित की गई। राज्य के सभी बच्चों का बनेगा हेल्थ कार्ड। लोगों को सहज, सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने के लिए राज्य के जिला अस्पतालों को सुदृढ़ करने के साथ साथ अधिक से अधिक मेडिकल कॉलेज खोलना जरूरी है। राज्य के वर्ष 2022-23 के बजट में स्वास्थ्य के क्षेत्र में इनके लिए आवश्यक प्राविधान हो। सरकारी एवं निजी स्कूलों में पढ़ने वाले सभी बच्चों का हेल्थ कार्ड बने तथा उनकी नियमित स्वास्थ्य जांच हो। गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग द्वारा आयोजित सबकी राय सबका बजट कार्यक्रम में चिकित्सकों एवं विशेषज्ञों ने ये सुझाव राज्य सरकार को दिए। कार्यक्रम में उपस्थित स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता एवं अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने आए सभी सुझावों पर अमल करने तथा आवश्यकता अनुसार बजट में प्राविधान करने का आश्वासन दिया है। मलेशिया में फंसे मजदूरों को वापस लाने की कवायद शुरू। राज्य सरकार ने मलेशिया में फंसे गिरिडीह, हजारीबाग और बोकारो के तीस श्रमिकों को Jharkhand वापस लाने की कवायद शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री hemant सोरेन के निर्देश पर राज्य के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने मलेशिया में भारत के उच्चायुक्त बी एन रेड्डी को पत्र लिखकर मामले में हस्तक्षेप करने का आग्रह किया। श्रम विभाग के सचिव प्रवीण टोप्पो ने उच्चायुक्त को पत्र लिखकर बताया कि राज्य के तीस श्रमिक लीडर मास्टर इंजीनियरिंग एवं कंस्ट्रक्शन एसडीएन बीएसडी में कार्यरत हैं।
Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या नौ सौ बयासी है। भारत में कोरोना के इक्कीस हज़ार तीन सौ तिरसठ नए केस मिले हैं, जबकि उनसठ हज़ार सात सौ सतहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख पचास हज़ार पाँच सौ अड़तीस है। चौदह अप्रैल से सामूहिक अवकाश पर चले जाएंगे तिहत्तर हजार सिपाही हवलदार। अपनी मांगों को लेकर वर्षों से प्रयासरत सिपाही हवलदारों के सब्र का बंद टूटता दिख रहा है। अब इन सिपाही हवलदारों ने अपने Jharkhand पुलिस मेंस एसोसिएशन के बैनर तले आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली है। एसोसिएशन ने राज्य सरकार को चेतावनी दिया है कि 8 मार्च तक उनकी मांगों पर सहानुभूतिपूर्वक विचार नहीं किया गया तो 9 अप्रैल से उनका आंदोलन शुरू हो जाएगा। आंदोलन चार चरणों में होगा। चौथा चरण 14 अप्रैल से होगा, जब राज्य सरकार के तिहत्तर हजार सिपाही हवलदार पाँच दिनों के सामूहिक अवकाश पर चले जाएंगे। राज्य के जिस विधि व्यवस्था की जिम्मेदारी इन्हीं सिपाही हवलदारों के कंधों पर है, अगर वे अवकाश पर चले जाएंगे तो राज्य की पुलिसिंग व्यवस्था ठप हो जाएगी। लालू यादव को लेकर जेल प्रशासन का बड़ा फैसला। न्यायिक हिरासत में रिम्स के पेइंग वार्ड में इलाजरत बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए शनिवार का दिन तय किया गया है। अगर स्वजन लालू प्रसाद से मिलना चाहते हैं तो बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार के अधीक्षक को आवेदन दे सकते हैं। जेल प्रशासन के अनुसार एक दिन में तीन लोगों को ही मुलाकाती की अनुमति दी जा सकती है। जेल अधीक्षक हामिद अख्तर ने बताया कि पिछली बार भी मुलाकात के लिए शनिवार का दिन ही तय किया गया था। रूपेश पांडे के घर जा रहे बीजेपी नेताओं को रोका। मृतक रूपेश पांडे के ब्रह्मभोज में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश को हजारीबाग प्रशासन द्वारा एनएच तैंतीस के रामगढ़ हजारीबाग बॉर्डर पर रोक दी। गुस्से में भाजपा नेता सांसद समेत प्रखंड के कार्यकर्ता उसी स्थल पर धरना डाल दिए हैं। सभी Hemant सरकार की इस कार्रवाई पर भर्त्सना कर रहे हैं। उनके साथ हजारीबाग सांसद संजय सिन्हा भी शामिल हैं। पीएम आवास योजना का लाभ के लिए आवेदन। गढ़वा नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी सह अनुमंडल पदाधिकारी आलोक कुमार ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी से जो लाभुक वंचित हैं वैसे लाभुक आगामी 22 फरवरी तक संपूर्ण दस्तावेज के साथ आवेदन नगर पंचायत कार्यालय में जमा करने को कहा है। ईओ ने बताया कि नगर पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के चतुर्थ घटक लाभार्थी आधारित व्यक्तिगत आवास निर्माण से संबंधित वंचित एवं योग्य लाभुक जो जून 2015 के पूर्व से नगर पंचायत क्षेत्र में वासित हैं, वे आगामी 22 फरवरी तक संपूर्ण दस्तावेजों के साथ पीएम आवास शहरी के लिए आवेदन कार्यालय में जमा कर सकते हैं। ड्राप आउट बच्चों के लिए दोलाबू स्कूल तेबुआ अभियान। कोरोना काल में स्कूलों के 22 महीने तक बंद रहने के बाद जब स्कूल खुला तो अब ड्राप आउट बच्चों को विद्यालय से जोड़ने के उद्देश्य से जिला प्रशासन ने दोलाबू स्कूल तेबुआ यानी आओ स्कूल चले अभियान शुरू कर रही है, जिसके तहत पंचायत स्तर पर विशेष जागरूकता कैंप लगाए जाएंगे। बच्चों व उनके परिवारों को शिक्षा की महत्ता से अवगत कराते हुए उन्हें विद्यालय से जोड़ा जाएगा।
यह जानकारी देते हुए खूंटी डीसी शशि रंजन ने बताया कि अभियान का उद्देश्य है कि कोई भी बच्चा अपने शिक्षा के अधिकार से वंचित न रहे। आयुष्मान भारत योजना को और अधिक सरल बनाएंगे। स्वास्थ्य मंत्री ने स्वास्थ्य बजट के लिए लोगों से विचार और सुझाव आमंत्रित किए हैं। शुक्रवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से बजट संगोष्ठी आयोजित की गई। इसमें चिकित्सकों और स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों ने हिस्सा लिया। बैठक में मौजूद लोगों ने अपने सुझाव दिए। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने स्वास्थ्य सुविधाओं को सुधारने को लेकर सुझाव मांगे। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि आयुष्मान भारत को और अधिक सरल बनाए जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग को लाभ मिल सके। Hemant सरकार ने Jharkhand वासियों के साथ वादा खिलाफी की। बाबूलाल मरांडी तीन दिवसीय संथाल परगना दौरे पर आए पूर्व मुख्यमंत्री सह विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी का पाकुड़ से dumka वापस जाने के क्रम में शुक्रवार को कार्यकर्ताओं एवं समर्थकों ने आदिवासी परंपरा रीति रिवाज के साथ स्वागत किया। मौके पर बाबूलाल मरांडी ने राज्य की hemant सोरेन सरकार पर प्रदेशवासियों के साथ वादा खिलाफी करने का आरोप लगाया और कहा कि विधानसभा चुनाव के वक्त hemant सोरेन ने जितने भी वादे किए थे उसमें से एक भी पूरे नहीं हुए। उन्होंने कहा कि मैं संथाल परगना के जनता की समस्या से अवगत होने के लिए तीन दिवसीय दौरा पर आया हूं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.